ब्राह्मण वर्ग के अलावा दलित वर्ग के नेता भी रेस में हैं। अध्यक्ष पद का ताज किसके सर पर सजेगा, ये तो कुछ समय बाद ही पता चलेगा।
बीजेपी के नए प्रदेश अध्यक्ष की घोषणा 19 मई तक हो सकती है। इसके पीछे का कारण 20 और 21 मई को जयपुर में प्रस्तावित बीजेपी की राष्ट्रीय परिषद की बैठक है, जिसमें सभी राज्यों के प्रदेश अध्यक्ष हिस्सा लेंगे। वर्तमान में बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष स्वतंत्र देव सिंह प्रदेश सरकार में कैबिनेट मंत्री बनाए जा चुके हैं। एक व्यक्ति एक पद के सिद्धांत के चलते इस बात की प्रबल संभावना है कि यूपी बीजेपी का नया अध्यक्ष 19 मई तक घोषित हो जाएगा। बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष बनने की दौड़ में यूँ तो बीजेपी के तमाम वरिष्ठ नेता शामिल हैं, जिनमें प्रमुख रूप से ब्राह्मण वर्ग से कन्नौज के सांसद और प्रदेश महामंत्री सुब्रत पाठक, noida के सांसद महेश शर्मा, अलीगढ़ के सांसद सतीश गौतम, सदस्य विधान परिषद और प्रदेश उपाध्यक्ष विजय बहादुर पाठक है। अगर पार्टी प्रदेश अध्यक्ष का पद किसी पिछड़ी जाति से आने वाले को सौंपती है तो प्रमुख नामों में केंद्रीय राज्य मंत्री संजीव बलियान, केंद्रीय राज्य मंत्री बीएल वर्मा, यूपी सरकार में कैबिनेट मंत्री चौधरी भूपेंद्र सिंह और सांसद राजवीर सिंह शामिल हैं। जिस तरह से प्रदेश के विधानसभा चुनाव में पार्टी को दलितों का वोट मिला है, उसे देखते हुए इस बात के कयास भी लगाए जा रहे हैं कि 2024 के लोकसभा लोकसभा चुनाव के मद्देनजर पार्टी इस बार प्रदेश अध्यक्ष के पद पर दलित वर्ग के किसी नेता को भी बैठा सकती है। अगर ऐसा होता है तो प्रदेश अध्यक्ष बनने की दौड़ में केंद्रीय राज्य मंत्री एसपी सिंह बघेल, रामशंकर कठेरिया और सांसद विनोद सोनकर का नाम प्रमुखता से लिया जा रहा है। यूपी बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष का ताज किसके सर सजेगा या तो कुछ समय बाद ही पता चलेगा, लेकिन सूत्रों की माने तो इसकी घोषणा 19 मई तक हो जाने की पूरी संभावना है। जिस तरीके से 2014 और 2019 का लोकसभा चुनाव में यूपी बीजेपी का प्रदेश अध्यक्ष ब्राह्मण रहा है, उसी तरह इस बात की संभावना बलवती है कि 2024 का लोकसभा चुनाव में भी उत्तर प्रदेश का बीजेपी अध्यक्ष ब्राह्मण चेहरा हो। saharasamay के लिए lucknow से कैमरामैन शमीम हुसैन के साथ रजत सिन्हा।